आशीश साखर कर वो नाम जिसे बॉडी बिल्डिंग की दुनिया में बहुत सम्मान के साथ लिया जाता है फिटनेस फ्रीक और बॉडी बिल्डिंग की समझ रखने वाला शायद ही कोई होगा जो इस नाम से परिचितना हो मिस्टर इंडिया का टाइटल हो या मिस्टर यूनिवर्स के मंच पर अपना हुनर दिखाना हो मुंबई के रहने वाले आशीश साखर कर की दुनिया भर में अच्छी खासी फैन फॉलिंग रही है भारत हो या विदेश उन्होंने कई प्रतियोगिताओं में हिस्सा लिया और जीत हासिल की उन्होंने चार बार मिस्टर इंडिया के अलावा महरास्त्र श्री का खिताब भी अपने नाम किया मिस्टर उनिवर्स में ब्रॉंज मेडल जीता, चार बार फेडरेशन कप, मिस्टर इशिया प्रतियोगिता में सिल्वर और यूरोपियन चैंपियनशिप में भी मेडल जीता लोग उन्हें अपना फिटनेस इंस्पिरेशन और बॉडी बिल्डिंग को लेकर आइकन मानते थे यही नहीं उन्हें महरास्त्र के सरवोच खेल सम्मान शिव चत्रपती पुरुसकार से भी सम्मानित किया गया था आशीश अब इस दुनिया में नहीं रहे एक बीमारी से लड़ते हुए आशीश ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया उनके फैन्स शोक में डूबे हुए है जानकारी है कि कुछ दिन पहले आशीश बीमार हो कए थी जिसके बाद उनका इलाज चल रहा था लेकिन उनकी तब्यत ठीक नहीं हुई हालाक ये बताया जा रहा है कि वे जिस बीमारी से ग्रस्त थे वो उन्हें काफी समय से थी ये पता नहीं चल पाया है कि वे किस बीमारी से पीड़त थे यानि बीमारी का नाम क्या है इस बात की जानकारी नहीं है आशीश का जन 18 नवंबर 1980 को हुआ था अपनी 43 साल की जिंदिगी में आशीश ने खूब नाम कमाया और लोगों के पसंदीदा बॉडी बिल्डर बन गए आशीश के फैंस के अलाबा महरास्टर के CM एकनाच चिंदे ने भी आशीश के निधन को लेकर शोक व्यक्त किया है बताया जाता है कि वे जितने अच्छे स्पोर्ट्स परसन थे उतने ही अच्छे इंसान भी थे उनकी पतनी रुनाली साखरकर के साथ उनकी काफी अच्छी बॉंडिंग रही उनके फैंस उनके इंस्टाग्राम एकाउंट पर पुरानी तस्वीरों पर कमेंट्स कर रहे हैं और कमेंट्स सेक्षन में भी उन्हें श्रद्धांजली दे रहे हैं उनके बेटे का नाम आयूश है उनके इंस्टाग्राम एकाउन पर बेटे आयूश के मुंडन की तस्वीरे भी लोग देख रहे हैं और उन तस्वीरों और वीडियोस के जरी आशीश को याद कर रहे हैं 43 साल की उम्र में भी आशीश लगातार 80 kg बॉडी बिल्डिंग क्याटेगरी में आक्टिव थी और प्रतियोगिताओं में भाग ले रहे थे लेकिन बीमारी से जूजते हुए उनका 19 जुलाई 2023 को निधन हो गया वो हमेशा आपने चाहने वालों के दिलों में अमर रहेंगे और जब भी बहतरीन बॉडी बिल्डर्स का नाम लिया जाएगा आशीश का नाम भी जरूर लिया जाएगा